हाय फ्रेंड्स, मैं आज शेयर करने जा रहे हैं maida और आलू का एकदम नया और मज़ेदार nasta recipe. कम से कम तेल के अंदर झटपट बन के रेडी हो जाते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार इस नाश्ता को बना के देखिए, बार-बार बनाने के लिए मजबूर हो जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए recipe देख लेते हैं। एक मिक्सिंग बाउल के अंदर डाल देंगे एक कटोरी maida. maida के अंदर डाल देंगे थोड़ा सा नमक और एक टेबलस्पून तेल। maida के साथ तेल और नमक को मिक्स करते हुए मसल लेंगे दो से तीन मिनट के लिए, जिससे कि maida के अंदर तेल और नमक जो है वो अच्छे से मिक्स्ड हो जाए। maida को मुट्ठी बांधने पर जब इस तरीके से मुट्ठी बांधने लगे तब समझ जाइए कि maida का मिक्सचर एकदम रेडी हो चुके हैं। अब थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए एक सॉफ्ट डो लगा लेंगे। maida का एक सॉफ्ट डो लगा लिए हैं। अब डो के ऊपर डाल देंगे हाफ टी स्पून के जितना तेल। डो के चारों तरफ तेल को अच्छे से लगा लेंगे। ऐसा करने से डो जो है लंबे टाइम तक सॉफ्ट बने रहेंगे। डो को ढक के पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देंगे। कढ़ाई के अंदर डाल देंगे डेढ़ टेबल स्पून के जितना तेल, हाफ टी स्पून जीरा। जीरा चटकने के बाद डाल देंगे लंबाई में कटी हुई एक मीडियम साइज के प्याज, दो पीस बारीक कटी हुई हरी मिर्च। प्याज और हरी मिर्च को मिक्स करते हुए तब तक भुनेंगे जब तक प्याज का कलर हल्का चेंज ना हो जाए। प्याज सॉफ्ट होने के बाद प्याज का कलर देखिए हल्का चेंज हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे उबला हुआ आलू। तीन पीस मीडियम साइज के उबला हुआ आलू को ग्रेट करके लिए हैं। मसाले के साथ आलू को मिक्स करते हुए भुनेंगे दो से तीन मिनट के लिए। आलू को भुनते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक, तीन से चार चुटकी के जितना भुना हुआ जीरा पाउडर, तीन से चार चुटकी के जितना गरम मसाला, half teaspoon red chilli flakes, मुट्ठी भर बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आलू के साथ सारे मसाले को एक साथ मिक्स करते हुए भुनेंगे दो से तीन मिनट के लिए।
आलू के मिक्सर एकदम रेडी हो चुके हैं। अब गैस बंद करने के बाद मिक्सर को पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। डो को रेस्ट करते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब डो को दोनों पार्ट्स में तोड़ने के बाद एक पार्ट को ढक के साइड में रख देंगे और दूसरे पार्ट के ऊपर सूखा मैदा लगाने के बाद बड़े साइज के रोटी के तरह बेल लेंगे। आलू के मिक्सर को एक चम्मच के मदद से रोटी के ऊपर इस तरीके से फैला लेंगे। रोटी के चारों तरफ आलू के मिक्सर को अच्छे से लगा लिए हैं। अब रोटी को पीछे के तरफ से इस तरीके से फोल्ड करते हुए रोल के शेप दे देंगे। रोटी के लास्ट पार्ट में थोड़ा-थोड़ा करके पानी लगा देंगे, जिससे कि रोल जो है वो अच्छे से सेट हो जाए। रोल को इस तरीके से थोड़ा सा लंबा बना लेंगे। रोल के दोनों साइड को थोड़ा-थोड़ा करके काट के निकाल देंगे। जितना पार्ट हमें काटना है उस हिसाब से चाकू के मदद से रोल के ऊपर निशान बना लेंगे। इस तरीके से कट लगाने से हर एक पार्ट जो है एकदम बराबर बनते हैं। सारे कट किया हुआ रोल को सीधा कर देंगे। नाश्ता के एक पीस को हाथों में लेकर दूसरे हाथों से हल्का सा प्रेस करते हुए नाश्ता को शेप दे देंगे। एक पीस रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से सारे पीस को शेप दे देंगे। सारे नाश्ता को शेप दे दिए हैं। एक कटोरी के अंदर ले लिए हैं दो टेबलस्पून मैदा, एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर और एक चुटकी नमक डालने के बाद मैदा के साथ काली मिर्च और नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए मैदा का एक पतला बैटर बनाएंगे। बैटर का थिकनेस देखिए इस तरीके का होनी चाहिए। अब एक एक पीस नाश्ता को बैटर के अंदर डालने के बाद तुरंत बैटर के अंदर से उठाकर डाल देंगे गरम तेल के अंदर। आठ से दस टेबलस्पून तेल को गरम कर लिए हैं मैंने, इससे ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है। अब एक एक पीस नाश्ता को डाल देंगे कढ़ाई के अंदर।
गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए नाश्ता को थोड़ी देर के लिए फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। नाश्ता के नीचे की तरफ गोल्डन कलर आ चुके हैं। अब सारे नाश्ता को पलट देंगे। नाश्ता के दूसरे तरफ भी बढ़िया कलर आने देंगे। नाश्ता के दोनों तरफ देखिए बढ़िया कलर आ चुके हैं। अब सारे नाश्ता को कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। सेम प्रोसेस से सारे नाश्ता को फ्राई कर लेंगे। सारे नाश्ता को फ्राई कर लिए हैं। नाश्ता को ग्रीन चटनी के साथ सर्व किए हैं मैंने। आप चाहें तो टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। एक बार इस तरीके से बनी हुई मैदा और आलू के नाश्ता को घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके nasta recipe कैसे बने हैं। खाइए, खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Thanks for watching.